दोस्तों, ये है Glock 18। ये एक toy gun है और बहुत ही रियलिस्टिक सा फील देता है। ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है। तो मैं फायरिंग करके आपको बताता हूँ। ये जो मैगज़ीन है इसमें मैंने तीन Bullets डाला हुआ है और इसे मैं लोड करता हूँ। ये लीजिए, और मुझे सिर्फ फायरिंग करना है। दो चीज़ का आपको ध्यान देना है, एक तो जब बुलेट फायर होगा वो, और दूसरा ये कि ये ब्लो बैक एक्शन के साथ में आता है। और जैसे कि मैंने कहा ये ऑटोमेटिक है। फर्स्ट फायर, ये देखिए एक बुलेट फायर हो चुका है और आपने ब्लो बैक एक्शन देखा होगा। बुलेट तो फायर हो चुका है लेकिन जो शेल है वो अभी भी अंदर है। ऑटोमेटिक गन है इसलिए मैं फिर से फायरिंग करूँगा। देखिए क्या होता है। दूसरा फायरिंग हो गया और जो पहले वाला शेल था वो इजेक्ट हो गया है। अब एक और बार फायरिंग करता हूँ, एक और Shell eject हो गया है और इसमें एक और शेल है। बुलेट मैंने तीन फायर कर चुका हूँ। तो जब आप लास्ट फायरिंग करेंगे उसमें जो शेल है वो इजेक्ट होने वाला है। तो ये देखिए, जैसे कि आपने देखा Shell eject हो चुका है, बुलेट फायरिंग ऑफकोर्स नहीं हुआ है, लेकिन ये जो गन है ये इस अनलॉक पोजीशन में आ चुका है जैसे कि रियल गन्स में होता है। और यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है, इसे प्रेस करके आप इसे रेडी मोड में ला सकते हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग toy gun है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये देखिए, ये है इसका बॉक्स पैक और ये जो गन है मैं ट्राई कर रहा था इसे ख़रीदने का। इंटरनेशनल साइट पर मैंने देखा था, काफ़ी इंटरेस्टिंग मुझे लगा, लेकिन इंडिया में मैं ट्राई कर रहा था इसे ख़रीदने का। मुझे एक साइट मिला था, लेकिन वो जो साइट है वो एक्चुअली एक फ्रॉड साइट था। उसका मैंने वीडियो बनाया हुआ है, शॉर्ट वीडियो, वो आप चेक कर सकते हैं। और दूसरी बार मैंने ट्राई किया अमेज़ॉन से। अमेज़ॉन पर ये जो गन है सेम टाइप का गन लिस्टेड था, लेकिन सेम टाइप के फीचर्स के साथ में, लेकिन वो निकला पुराने टाइप का। इसके पहले भी मैंने इस प्रकार के toy gun का वीडियो बनाया है और वो जो गन था उसमें एक तरह से स्लाइडर मैकेनिज्म था, तो ये फुली ऑटोमेटिक है। तो उस सेलर ने मुझे वो पुराना मॉडल भेज दिया था, तो मैंने, क्योंकि अमेज़ॉन है तो मैं उसे रिटर्न कर पाया। फिर मुझे अमेज़ॉन पर फिर से ये गन दिखा और मैंने ये ऑर्डर किया और लकीली इस बार ये परफेक्टली जैसा दिखाया गया था डिस्क्रिप्शन में और फ़ोटोज़ में वैसा ही मुझे मिला। बॉक्स में आपको ये गन मिलने वाला है, साथ में ये मैगज़ीन है। अब इसका वज़न काफ़ी हल्का है, ये toy gun है और इसके अलावा आपको ये Bullets मिलते हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। Bullets के साथ में आपको ये शेल भी मिलता है। ये देखिए इस प्रकार का है ये शेल और एक यूज़र मैनुअल भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। तो बस ये सारी चीज़ें आपको बॉक्स के अंदर मिलने वाली है। ये जो गन है काफ़ी इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि एक तो ये toy gun है, प्लस एकदम रियलिस्टिक सा फील देता है जैसे कि रियल ग्लॉक गन्स देते हैं। मतलब कि जो मैकेनिज्म है उसकी बात कर रहा हूँ। वैसे ये जो गन है काफ़ी हल्का है, बच्चे इसे यूज़ कर पाएंगे, लेकिन थोड़ा सा संभाल कर यूज़ करना है क्योंकि इसका जो ये बुलेट है, ये देखिए, ये सॉफ्ट बुलेट नहीं है, बल्कि प्लास्टिक का बना हुआ है। और इसका जो मैकेनिज़्म है, कैसा काम करता है, वो समझने के लिए ये जो शेल है, ये मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, ये है शेल और इस शेल के अंदर एक स्प्रिंग है और यहाँ पर ये बटन है। तो बेसिकली आपको ये जो बुलेट है, इसे यहाँ पर ये जो स्प्रिंग है, इसके अंदर डालना है और पुश करना है। अब देखिए बुलेट लॉक हो गया है और ये जो शेल है, यहाँ पर ये बटन है, इसे अगर आप प्रेस करेंगे तो ये जो बुलेट है, ये स्प्रिंग जो अंदर है वो बेसिकली रिलीज़ होगा और ये जो बुलेट है ये फायर होगा। तो मैं आपको मैनुअली करके बताता हूँ। ये देखिए, ये इस प्रकार से फायरिंग होता है। तो जो ब्लो बैक एक्शन है, जब आप फायरिंग करते हैं ये आगे पीछे मूव करता है, वो जो एक्शन है वो बेसिकली अंदर दो स्प्रिंग्स है उसके तहत होता है। और जो स्प्रिंग है ये काफ़ी पावरफुल है। जब आप फायर करते हैं तो आप फील करते हैं कि कुछ इम्पैक्ट हो रहा है। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं, क्योंकि ये फुली ऑटोमेटिक गन है, आपको ये जो स्लाइडर है इसे पुल नहीं करना है। वेरी इंपॉर्टेंट, इसे पुल नहीं करना है, नहीं तो ये जो सिस्टम है ये ख़राब हो जाएगा। और क्योंकि ये प्लास्टिक का बना हुआ है और अंदर स्प्रिंग मैकेनिज्म है, तो जाहिर है कि इसका जो लाइफ है ये इतना ज़्यादा नहीं होगा। बेहतर होगा कि आप इसे संभाल कर यूज़ करें और कंटिन्यूस फायरिंग कर सकते हैं, ठक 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 ठक, बट वैसा मत कीजिए। उससे जो स्प्रिंग है इस पर लोड आने वाला है और जैसे कि मैंने कहा ये प्लास्टिक का बना हुआ है तो जल्दी ख़राब होने का चांसेस भी है, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग गन है। तो चलिए अब ये जो तीन शेल्स हैं इनमें मैं Bullets डालता हूँ। वैसे ये जो मैगजीन है इसमें आप सिक्स शेल्स डाल सकते हैं। तो सबसे पहले ये जो Bullets है, मैं तीन Bullets ये जो शेल है इसमें डालता हूँ। वैसे आपको ज़्यादा Bullets मिलते हैं। यहाँ पे देखिए इस प्रकार से एक बुलेट को मैंने शेल में डाल दिया है, ये है दूसरा और ये है तीसरा। और उसके बाद में आपको ये जो मैगजीन है इसमें जो Bullets है वो डालना है। प्रोसेस सेम है जैसा कि आप दूसरे toy guns में डालते हैं या फिर रियल गन्स में डालते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर ये है फर्स्ट, ये है सेकंड एंड ये है थर्ड। अब बच्चों को खास करके ये चीज़ काफ़ी पसंद आने वाला है, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि उनका जो एज है वो 12 प्लस हो और सुपरविजन में आप ये जो गन है उनके हाथ में दें, क्योंकि इसका जो बुलेट है ये प्लास्टिक का है और बेहतर होगा कि बच्चे अगर गॉगल्स पहने तो अच्छा रहेगा। और ये जो मैगज़ीन है इसे आपको इसके अंदर डालना है। जैसे ही आप मैगज़ीन डाल देंगे ये जो बुलेट है ये लोड हो जाएगा और आप फायरिंग कर पाएंगे। तो मैं फायर करता हूँ फर्स्ट शॉट। फर्स्ट शॉट में जो बुलेट है शेल के साथ में वो लोड हो गया था और इम्पैक्ट हुआ। जो स्प्रिंग है उसने जो बुलेट है उसे पुश आउट कर दिया है। अब जब मैं फिर से ट्रिगर बटन प्रेस करूँगा तो ब्लो बैक एक्शन होने वाला है फिर से और जो एम्प्टी शेल है वो इजेक्ट हो जाएगा और सेकंड बुलेट फायर हो जाएगा। ये देखिए ये है वो शेल, काफ़ी रियलिस्टिक सा फील मिल रहा है। और ये हो गया सेकंड बुलेट, मैं फिर से फायर करता हूँ। ये देखिए, थर्ड बुलेट, शेल इजेक्ट हो गया है। ये जो शेल है ये सेकंड बुलेट का शेल है और अब मैं फिर से फायर करूँगा तो अब बुलेट फायर नहीं होगा लेकिन शेल इजेक्ट होगा। ये लीजिए, देख सकते हैं कि जो गन है ये एम्प्टी पोजीशन में आ गया है, जैसे कि रियल गन्स में होता है। और इसे फिर से नॉर्मल पोजीशन में लाने के लिए यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है, इसे प्रेस करना है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग गन है। वैसे अगर आप चाहें तो इसे ब्लैंक फायर भी कर सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि ऐसा ना करें क्योंकि इसमें बुलेट नहीं है तो ये फिर से एम्प्टी पोजीशन में आ गया है और क्योंकि ये प्लास्टिक का बना हुआ है, चांसेस है कि ये जल्दी डैमेज हो सकता है, इसलिए अवॉइड कीजिए। अब ये जो प्रोडक्ट है इसका प्राइसिंग काफ़ी बढ़िया है। इसका प्राइसिंग है तकरीबन तीन हज़ार रुपये के आसपास। अमेज़न पर अवेलेबल है। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।